जिले में कोरोना संक्रमितों के आंकड़े दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। वहीं शुक्रवार को Nagpur जिले में 1732 लोग संक्रमित पाए गए। वहीं तीन मरीजों की मौत हो गई। आंकड़े बढ़ने से प्रशासन भी सख्ती बरत रहा है, लेकिन लोग नियमों का उल्लंघन करते नजर आ रहे हैं।
बढ़ते कोरोना संक्रमण से शहर में संक्रमितों के आंकड़े तेजी से बढ़ रहे हैं। ऐसे में प्रशासन द्वारा ऑन the spot RTPCR जांच भी की जा रही है। कोरोना संक्रमण फैलने का सबसे बड़ा कारण सुरक्षा नियमों का पालन न होना बताया जा रहा है। कई लोग अब भी बगैर मास्क के घूमते नजर आते हैं। वहीं साप्ताहिक बाजारों में burdi, इतवारी परिसर में भी लोगों की भीड़ देखी जाती है। शुक्रवार को जिले में कोरोना का रोजाना जैसा ही ब्लास्ट हुआ। 1732 संक्रमित पाए जाने से प्रशासन की चिंता और बढ़ गई है। वहीं तीन संक्रमितों की मौत हो गई। 1732 संक्रमितों में शहर के 1364 और ग्रामीण के 307 और जिले के बाहर के इकसठ मरीज शामिल हैं, जबकि छह सौ बहत्तर मरीज ठीक होकर अपने घर लौटे हैं। अभी भी जिले में 8360 एक्टिव मरीज है। वहीं शुक्रवार को 11,842 लोगों ने कोरोना टेस्ट कराई, जिनमें से 1732 लोग संक्रमित निकले। इसलिए प्रशासन द्वारा सतर्क रहने और नियमों का पालन करने की अपील की जा रही है।